नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है देश विदेश की स्पेशल खबरों के इस एपिसोड में। आज जिस कोरोनावायरस के खतरनाक प्रकोप से पूरी दुनिया में हाहाकार मचा है, दरअसल उसका केंद्र रहे चीन ने कुत्ते की मांस की बिक्री पर बैन लगा दिया है। ऐसा माना जाता है कि कोरोनावायरस के कहर के बीच चीन ने कुत्ते को पालतू श्रेणी की श्रेणी में डाल दिया है, जिससे उनका मांस खाने की परंपरा पर रोक लग जाएगी। चीन में दोस्तों हर साल 1 करोड़ कुत्तों को मारकर उसका मांस भोजन के तौर पर खाया जाता है। कोरोनावायरस को लेकर चल रही कई तरह की चर्चाओं के बीच चीन के कृषि मंत्रालय ने यह कदम उठाया है। इसमें यह भी कहा गया है कि सिर्फ आधिकारिक कारणों से ही कुत्तों को पालने की इजाज़त होगी और उसका व्यापार हो सकेगा। गौरतलब है कि चीन के प्रांत वुहान में पशुओं के मांस की खुले बाजार में बिक्री होती थी और ऐसी चर्चाएं हैं कि कोरोनावायरस के प्रसार का कारण भी चीन का वुहान प्रांत ही बना। हालांकि अब तक ये स्पष्ट नहीं हो पाया है कि कोरोनावायरस किसी जानवर से आया है। विश्व स्वास्थ्य संगठन WHO भी कह चुका है कि घरों में रहने वाले पालतू जानवरों से कोरोनावायरस की संक्रमण का अब तक कोई प्रमाण नहीं है। आपको बता दें कि सोशल मीडिया पर कई तरह की अफवाहें हैं कि चीन में लोग जानवरों को मार कर खाते हैं, उसी से वायरस फैला है। ये बात सही है कि चीन में वाइल्ड मार्केट करके कहीं जंगली जानवरों को खाया जाता है, मगर अब तक इन अफवाहों की पुष्टि नहीं की गई है कि यहाँ तक कई शोध में भी इसे प्रकृतिजनक वायरस ही बताया गया है। WHO के डॉक्टर मारिया when कारकाओ का कहना है कि इंसानों से पालतू जानवरों को कोरोना के संक्रमण के प्रमाण मिले हैं, लेकिन उनसे संक्रमण होने का कोई प्रमाण नहीं है। उन्होंने कहा कि पॉजिटिव मरीजों से उनके घर के पालतू पशुओं के संक्रमित होने की हमें जानकारी है। हांगकांग में 2 कुत्ते और बेल्जियम में एक बिल्ली कोरोना से संक्रमित हुई है। न्यूयॉर्क के चिड़ियाघर में भी एक बाघिन पिछले दिनों संक्रमित हुई थी। दोस्तों, इसी तरह की देश विदेश से जुड़ी खबरों के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए।